जैसी ग्रशना, श्री गुसाई जी ने अपने साथ बालकों को साथ मुख्य स्वरूप पदराय अन्य स्वरूपों के साथ उन सभी स्वरूपों की विशेषता है, उनसे जुड़े हुए इंट्रेस्टिंग फैट्स हम जानेंगे के वाईपी के इन साथ एपिसोड तो फर्स्ट एपिसोड के साथ शुरू करते हैं आईए प्रथम स्वरूप है श्रीनाजी बावा, जो श्रीनाजी बावा की आग्या से ही श्री गुसाई जी ने अपने प्रथम पुत्र श्री गिर्दर जी के माथे पदराय थे श्रीनाजी बावा श्री गिरिराज जी का संभूत विग्र है और वे पुष्टी मार्क के प्रधान पीठ है और सभी गरों में मान्य सेव्य है उनकी उर्द्व बुजा 1466, मुखारविन 1535 और संपूर्ण विग्र 1549 में प्रगट हुए थे प्रथम श्रीनाजी बावा को श्री महाप्रभु जी ने किये और आपको श्री गोपाल जी पुकारा गया फिर श्री गुसाई जी ने आपको श्री गोवर्धन नाजी का नाम दिया और श्री गोकुलेश जी के समय में आपको श्रीनाजी पुकारा गया श्रिना जी में श्री शब्द स्वामिनी जी राधा परक है और नाथ शब्द स्वामी वाचक है श्री विग्र में पिठिका है जिसमें तीन मुनी संकर्षन, प्रद्यूमन और अनिरूप और चतुर्थ वासुदे स्वारूप ठाकोजी स्वयम कंद्रा के द्वार पर उपस्तित है पिठिका में अन्य चिन है जैसे की श्री मस्तक पर शुक वेद माता गायतरी का स्वारूप है नरसी कर्म ज्यान भक्ती का स्वरूप है सर्ब काल वेरागय का स्वरूप है मयूर प्रेम का स्वरूप है और दूसरा नाग सेश का स्वरूप है शिमत भागवत जी को श्रिनाज जी का वांग मैं स्वरूप बताया जाता है यदि ये इंफोर्मेशन पसंद आए तो शेर जरूर कीजिएगा रैसी करश्टन